जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक शानदार वीडियो में। तो दोस्तों आज हम समझने वाले हैं DNA तथा RNA में अंतर, यानी Defferences Between DNA and RNA। और एक बात मैं बता दूं, जो हमारा DNA तथा RNA है यह हमारा बोर्ड एग्जाम के लिए रिपीटेड क्वेश्चन, यानी यह जो है हर साल आते ही आते हैं। और दूसरी बात, यह जो है हमारा पाँच नंबर जो है कंप्लीट करता है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि यहाँ से अगर आज हम तैयारी कर लेते हैं तो ये जो है हमारे पाँच नंबर को क्या कर देगा, कंप्लीट कर देगा। इसीलिए जो है आप इस वीडियो को फुल देखिएगा, समझिएगा। अगर आज आपने इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट अपना एफर्ट दे दिया तो यहाँ से जो है ये पाँच नंबर कंप्लीट मानिए, क्योंकि दोस्तों मैंने आप सभी के लिए जो है इसे बहुत ही सरल कर देख सकते हैं कि एक एक दो लाइनों में इस प्रकार सरल स्पष्टीकरण लाया हूँ ताकि आपको जो है रटना न पड़े और आपको जो है एक नॉलेज की तरह यह जो दिमाग में बैठ जाए कि आपको जो है बार बार कोई और दूसरा वीडियो न देखना पड़े। इसलिए जो है मैंने अपने शब्दों में बहुत ही सरल आपके लिए लाया हूँ। तो आप लोग जो है इस वीडियो को फुल देखिएगा, समझिएगा और नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आप सभी के लिए जो है भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि हम हमारे जो इस बार बोर्ड परीक्षा में जितने भी हमारे यूट्यूब फैमिली के मेंबर हैं उनका जो इस बार जो भी लक्ष्य हो, चाहे वो नाइन्टी हो चाहे वो नाइन्टी फाइव हो, यानी चाहे वो नाइन्टी हो चाहे उनका जो है नाइन्टी फाइव हो, वो क्या करें, ज़रूर से ज़रूर अचीव करें और अपने इस लक्ष्य को साकार करें और अपने देश में और अपने गांव में अपने परिवार में अपना नाम करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें जो हमारा अंतर होगा, पहला पॉइंट में हम लिखेंगे इन तीनों, इन dna aur rna का फुल फॉर्म। देखिए हम पढ़ रहे हैं dna RNA, तो सबसे पहले हम डिफरेंट लिख देंगे इनका जो है फुल फॉर्म क्या होता है। तो देख सकते हैं इनका जो है पूरा नाम, यानी हमारा जो DNA है इसका पूरा नाम डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल है, यानी डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल यानी हमारा DNA, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं कि हमारा RNA इसका पूरा नाम राइबोस न्यूक्लिक अम्ल है, यानी यहाँ पे हमने अम्ल नहीं लिखा तो आप लोग लिख लीजिएगा। तो इसका हमारा जो पूरा नाम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, राइबोज न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम इसका सेकेंड पॉइंट कि हमारा सेकेंड पॉइंट क्या कहता है। तो दोस्तों देख सकते हैं सेकेंड पॉइंट भी बहुत ही सरल है, बस आप लोग एक बार वीडियो को देखिएगा, समझिएगा, उसके बाद ये चुटकियों में आपको याद हो जाएगा। सेकेंड पॉइंट में लिखेंगे कि यह कोशिका के केंद्रक, यानी जो हमारा DNA होता है यह कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है, और RNA जो हमारा है यह कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, यानी जो कोशिका होता है उसके द्रव्य में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद चलिए हम इसका थर्ड पॉइंट देखते हैं। थर्ड पॉइंट भी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है, और ऐसे मैंने जो है सभी वीडियो हर एक चैप्टर के बनाए हूँ, तो आप लोग एक बार चैनल को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट हमारा हो गया इसकी संरचना द्विकुंडली होती है। अब देखिए द्विकुंडली का मतलब क्या होता है कि जैसे आप लोग देखे होंगे जो हमारे जब दो सर्प क्या कर लेते हैं, एक दूसरे को देखते हैं कि ऐसे कर लेते हैं, तो वह क्या हो जाता है, हमारा कुंडली जो हमारा हो जाता है वह द्विकुंडली हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद देख सकते हैं, और एक बात और कि जब पहले जो लोग पानी खींचते थे, इन कह सकते हैं कि हमारे जो इनारा से, तो उसमें देखते हो कि जो हमारा रस्सी होती है द्विकुंडली होती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि जो हमारा रस्सी होती है द्विकुंडली होती है, तो उस जो हमारा DNA की संरचना है ठीक उसी तरह होती है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा RNA है, इसकी संरचना एक कुंडली होती है। एक कुंडली मतलब समझते हैं कि ऐसे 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 ऐसे, और इसमें जब एक और जोड़ देंगे तो हमारा द्विकुंडली हो जाए। तो आप समझ गए कि इसकी संरचना हमारी किस प्रकार होती है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम इसका चौथा पॉइंट क्या कहता है। तो चौथा पॉइंट भी बहुत ही सरल है, देख सकते हैं कि इसमें थायमीन यानी जो है हमारा DNA होता है, इसमें थायमीन क्षार उपस्थित होता है, यानी इसमें थायमीन क्षार उपस्थित होता है। कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछे कि DNA में कौन सा क्षार उपस्थित होता है, थायमीन क्षार। तो यहाँ देख सकते हैं कि आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए भी तैयारी हो जा रही है। और इसमें चौथा हम लिख देंगे कि इसमें यूरेसिल क्षार उपस्थित होता है, यानी कि इसमें हमारे RNA में यूरेसिल क्षार उपस्थित होता है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं इसका पांचवा और सबसे लास्ट पॉइंट, और बहुत ही सिंपल है। देख सकते हैं कि पांचवा जो है हमारा पांचवा पॉइंट क्या कहता है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि यह मनुष्य के गुणों को पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाता है। आप लोग जानते होंगे कि जो DNA होता है वह मनुष्य के गुणों को पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाता है। और पांचवा क्या है कि यह प्रोटीन संश्लेषण तथा संदेश पहुंचाने का कार्य करता है, यानी कौन, हमारा RNA. तो देख सकते हैं कि बहुत ही सिंपल है, बहुत ही साधारण। और इसके साथ मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि जो हमारे कोई भी क्रिमिनल होता है, किसी भी इंसान के अगर हम खून से जो है उसका जांच करते हैं तो वो जो है हम जांच किससे पता लगाते हैं, वो जो हम पता DNA से लगाते हैं कि या, या कह सकते हैं कि RNA से। तो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हम जो है किससे पता लगाते हैं, DNA से कि RNA से, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में जरूर हमें कमेंट बताएं। इसी के साथ जो है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे भी हमें जो है कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए दोस्तों, कमेंट बॉक्स इसीलिए बनाया ताकि आप जो है फीडबैक दें। अगर हमारा काम अच्छा लगा तो आप उससे भी जो है धन्यवाद करिए, और कुछ कमी हो, कुछ गलतियां हो तो उसको भी हमें बताइए ताकि मैं जो उसमें सुधार कर सकूं और आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट ला सकूं, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते ही रहेंगे। आप, आप, आप लोग के जो है मैं के लिए जो है मैंने पीसीएम के सभी जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन से लेकर इम्पोर्टेंट जितने भी टॉपिक है मैं उन सभी का वीडियो लाने वाला हूं। तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।